Hi friends, welcome back to my YouTube channel SHAKTI PHARMA. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे CRPF ASI pharmacist non technical part three का सी सेक्शन। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं NUMERICAL APTITUDE के MCQ thirty one to thirty five with explanation. दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं NUMERICAL APTITUDE के टॉप फाइव MCQ। Question number thirty one, यदि ए बराबर सोलह तथा बी बराबर पाँच है तो हमें A square plus B square plus A B upon A की क्यू माइनस बी की क्यू का मान बताना है। तो दोस्तों जब भी एग्ज़ाम में इस टाइप के क्वेश्चन आए तो हमें ए और बी की वैल्यू रखकर नहीं सॉल्व करना है, क्योंकि अगर हम ए और बी की वैल्यू रखें तो हमारा काफ़ी समय वेस्ट हो जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों हमें ध्यान ये देना है कि ये ए की क्यू माइनस बी की क्यू का फॉर्मूला, ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन बन गया। ए की क्यू माइनस बी की क्यू का फॉर्मूला हमें याद होना चाहिए। तो दोस्तों इसका क्या फॉर्मूला होता है ये तो आपको पता ही होगा। ए की क्यू माइनस बी की क्यू का फॉर्मूला होता है ए माइनस बी ब्रैकेट में A square plus B square plus A B. समझ गए दोस्तों? यानी ए की क्यू माइनस बी की Q equal to A minus B bracket में A square plus B square plus A B हम लिख सकते हैं। समझ गए दोस्तों? तो इसका मतलब ये हुआ कि हम ए की क्यू माइनस बी की क्यू की जगह ये रख सकते हैं। जब हम ये रखेंगे तो दोस्तों हमारा ये ए स्क्वायर ये हमारा इससे कट जाएगा। समझ गए दोस्तों? चलिए रख के देखते हैं। ये अपॉन में आ जाएगा, ये यहाँ से गायब हो जाएगा, तो इसकी जगह हमारा बटे में ये आ जाएगा। तो हम इससे A square plus B square plus A B से ये, इससे हम ये काट देंगे तो हमारा हो जाएगा one upon A minus B, यही बचेगा ना दोस्तों। जब ये यानी इससे ये कट जाएगा तो one upon A minus B बचेगा। तो दोस्तों वन अपॉन ए का मान कितना है हमारा सोलह और बी का है पाँच, तो सोलह में से पाँच गए ग्यारह, तो कितना बचा हमारा एक बटे ग्यारह। ठीक है दोस्तों, आई होप दैट आपके समझ में आ गया होगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे अलग अलग मान रखने लगे ए और बी का तो काफ़ी समय लगेगा, तो इसलिए ए की क्यू माइनस बी की क्यू का अगर हमको फॉर्मूला याद होगा तो डायरेक्टली हम लगाएंगे तो ये इससे इससे ये कट जाएगा हमारा और बचेगा one upon A minus B. A और बी का मान रखेंगे तो ये एक बटा सोलह माइनस पाँच यानी एक बटा ग्यारह, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा एक बटा ग्यारह। तो एक बटा ग्यारह कौन सा ऑप्शन है? तो दोस्तों एक बटा ग्यारह है ऑप्शन बी, तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि दस मित्र एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं तो कुल कितनी बार हाथ मिलेंगे? ठीक है, क्वेश्चन एक बार फिर पढ़ते हैं। यदि दस मित्र एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं तो कुल कितनी बार हाथ मिलाएंगे, यानी आपस में वो एक दूसरे को कितनी बार हाथ मिलाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके का जब भी क्वेश्चन आता है तो हमें इसके लिए एक फॉर्मूला याद होना चाहिए। फॉर्मूला कौन सा है आपको पता ही होगा। हमारा फॉर्मूला है एन ब्रैकेट में n minus one by two. ठीक है, तो फॉर्मूला याद कर लीजिए, एन ब्रैकेट में n minus one by two. N, n की वैल्यू यहाँ पे दस रहेगी और एन माइनस वन यानी दस माइनस वन यानी नौ हो जाएगी, बाई टू है ही। चलिए अब फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो हम यहाँ पर एन की वैल्यू रख दी हमने टेन और ten minus one by two. ठीक, तो ये हमारा हो जाएगा दो पंजे दस और दस में से एक गया नौ बचा, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच गुणा नौ। पाँच गुणा नौ कितना हो गया? पाँच गुणा नौ हो गया हमारा फोर्टी फाइव। ठीक है, पाँच नौ पैंतालीस होते हैं ना, तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? Forty five. फोर्टी फाइव कहाँ पर है दोस्तों? तो फोर्टी फाइव है हमारा ऑप्शन ए, तो हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है, आई होप दैट कि आपको समझ में आ गया होगा। करना कुछ नहीं है दोस्तों इसमें हमने, यानी क्या करना है, दस दस है तो ये एन मान लेंगे, एन माइनस वन हमारा यानी दस माइनस वन यानी नौ हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा सीधा, यानी एन की वैल्यू टेन है, फिर एन माइनस वन की नाइन हो जाएगी, बाई टू कर देना है, दो पंजे दस हो गया, पाँच नौ पैंतालीस हो गए, तो कितना ऑप्शन आ गया पैंतालीस। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पैंतालीस। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं दोस्तों। सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस हो तो उन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या है? तो अगर सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है तो हमें उन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या बतानी है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि औसत संख्या क्या होती है। चलिए देखते हैं औसत संख्या क्या होती है। जैसे कि माना हमारी ये क्रमागत संख्या है वन टू थ्री फोर फाइव, तो अगर हम इसकी औसत संख्या देखें तो दोस्तों इसकी औसत संख्या होगी तीन। तो अब हम औसत संख्या कैसे निकालते हैं? देखिए औसत संख्या निकालने का फॉर्मूला होता है संख्याओं का योग, यानी इनको आपस में जोड़ दें, one plus two plus four plus five, ठीक है। संख्याओं का योग, संख्याओं का योग बटे कुल संख्याएं। तो संख्याओं का योग कितना हो गया, एक और दो तीन, तीन और तीन छः, चार दस, पाँच पंद्रह, तो ये हो गया हमारा पंद्रह। और बटे कुल संख्याएं कितनी हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पे आया पाँच। समझ गए? यानी कुल संख्याओं का योग कितना हो गया पंद्रह बटे कुल संख्याएं कितनी हैं, तो कुल संख्याएं पाँच, तो अब इसको काटेंगे पाँच दिया पंद्रह। समझ गए? तो दोस्तों इस तरीक़ा से हमारा औसत तीन निकल के आ गया। क्लियर? अब एक और देख लेते हैं, जैसे कि हमने लिया दो तीन चार पाँच छः, तो अगर हम इसकी औसत संख्या निकालें तो क्या निकल के आएगी? तो सबसे पहले इसको हमें आपस में जोड़ना पड़ेगा, प्लस प्लस, तो कितना हो गया दो और तीन पाँच, पाँच चार नौ, नौ और पाँच, नौ और पाँच हो जाएगा हमारा नौ और पाँच चौदह, चौदह और छः, चौदह छः हो गया हमारा बीस। तो बीस, ये तो हो गया हमारा बीस, क्योंकि आपस में प्लस करें, दो प्लस तीन, दो प्लस तीन पाँच, चार नौ, नौ और पाँच चौदह, चौदह और छः बीस। अब टोटल कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच हैं बटे पाँच कर दिया, तो अब इसको काटा पाँच चौक बीस, ठीक है। तो हमारी औसत संख्या निकल आई चार, ठीक है। क्लियर? आपको ये तो समझ में आ गया कि औसत संख्या कौन सी होती है। चलिए अब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसी की हेल्प से। देखिए ये क्या कह रहा है, सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है, तो औसत बीस है मतलब बीच की संख्या क्या है, बीस है। चलिए अब हम लिख लेते हैं बीस।
बीस लिख लिया। अब क्या क्या सात क्रमागत संख्याएँ तो दोस्तों अगर औसत बीस है तो सात क्रमागत संख्याएँ टोटल हैं तो तीन क्रमागत संख्या हमारी इधर होंगी लेफ़्ट में और तीन क्रमागत संख्या हमारी राइट में बचेंगी। कैसे देखते हैं, बीस है तो इसके बाद तीन संख्याएं आएंगी, कौन सी आएंगी, इक्कीस, बाईस और तेईस, ठीक है। और इधर कौन सी आएंगी, उन्नीस, अठारह और सत्रह। क्लियर, तभी तो ये सात होंगी। अब इनको गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात क्रमागत संख्या हो गई। तो अब इसका औसत क्या है, बीस है, औसत बीस ये हो गया। तो ये कह रहा है उन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या। तो दोस्तों सबसे बड़ी संख्या इन क्रमागत संख्याओं में कौन सी है, तो हमारी सबसे बड़ी संख्या होगी ट्वेंटी थ्री। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। अगर दोस्तों इसमें अगर पूछा गया होता कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है तो हम सबसे छोटी संख्या कौन सी बताते, तो सबसे छोटी संख्या हमारी हो जाती सत्रह। दोस्तों कभी-कभी क्वेश्चन में ये भी पूछ लेता है कि सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्याओं का गुणनफल बताइए। तो अगर गुणनफल पूछता तो हम इन दोनों का गुणनफल बता देते, गुणनफल करके। ओके, तो आई होप that दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा। हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी है, यानी तेईस। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, root के अंदर zero point triple zero nine plus root के अंदर जीरो पॉइंट जीरो फोर, इसकी हमें वैल्यू ज्ञात करनी है। तो दोस्तों ये ध्यान से देखेंगे हम इस टाइप के क्वेश्चन को, तो सबसे पहले हमें ये ध्यान देना होगा कि रूट के अंदर दिया है तो क्या ये किसी का वर्ग है। जैसे रूट के अंदर zero point nine plus zero point किसी का वर्ग हो सकता है क्या? तो दोस्तों पॉइंट के अंदर तो हमें अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, बट हमें ये तो पता है कि नौ किसी चीज़ का रूट है। तो देखिए इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये तो हमें पता ही होगा आपको, आप लोगों को, कि जब किसी संख्या में से पॉइंट के बाद ये दशमलव हटाते हैं तो उस संख्या के बाद जितने भी अंक होते हैं, जैसे इसके बाद कितने हैं, एक दो तीन चार, तो बटे में उतने ही जीरो आ जाते हैं, एक दो तीन चार, ये तो आपको पता ही होगा। तो ऐसे ही इसका हटाएंगे तो इसके बाद कितने अंक हैं, दो, तो इसके बाद दो जीरो आ जाएंगे। आई होप that समझ गए होंगे, ये तो मैथ का बेसिक रूल है, ये तो आपको पता ही होगा। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं।
देखिए अगर हम इसका दशमलव हटाएंगे तो हम रूट के अंदर इसको ऐसे लिख सकते हैं, नाइन अपॉन एक दो तीन चार, चार जीरो, चार जीरो क्यों लगाए हमने, क्योंकि दशमलव के बाद चार ही अंक हैं। तो ऐसे ही इसमें रूट के अंदर दशमलव के बाद कितने दो अंक हैं, तो इसलिए हम इसको लिख सकते हैं चार बटा हंड्रेड। Got it. अब दोस्तों अब इसको रूट से बाहर निकालने के लिए ये नौ किसका वर्ग है, तो ये तीन का वर्ग है, तो अब हम इसको लिख सकते हैं तीन बटा और दस हज़ार किसका है, सौ का, तो तीन बटा सौ लिख सकते हैं, प्लस चार बटे चार किसका है, दो का, और दो का वर्ग है, और हंड्रेड है हमारा दस का वर्ग। ठीक है, तो दोस्तों अब हम इसको या तो एलसीएम, एलसीएम लेके भी सॉल्व कर सकते हैं, या डायरेक्ट तीन बटा सौ प्लस दो बटा दस इनको भाग कर लीजिए। तो दोस्तों जब तीन बटा सौ यानी तीन को सौ से भाग देंगे तो दोस्तों ये हमारा हो जाएगा, तो आपको पता ही होगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री हो जाएगा। ओके, और दो को दस से भाग देंगे तो ये हो जाएगा हमारा point two. Okay, point two. तो अब हम zero point zero three plus point two को जोड़ लें तो हमारा आंसर निकल आएगा। चलिए जोड़ते हैं, हमारा क्या है zero point zero three plus point two, point two, point two जोड़ लेते हैं। तो जोड़ेंगे तो तीन दो दशमलव के नीचे दशमलव, तो ये हमारा निकल के आ गया जीरो पॉइंट टू थ्री। तो जीरो पॉइंट टू थ्री कौन सा ऑप्शन है, तो हमारा ऑप्शन ए है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option A. I hope that दोस्तों समझ में आ गया होगा आपके। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, दो संख्याओं का गुणनफल पंद्रह सौ अड़सठ तथा लासा छप्पन है, तो उनका मासा बताना है हमें। तो दोस्तों इस तरीका के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें एक फॉर्मूला अप्लाई करना होगा। तो फॉर्मूला आपको याद ही होगा, इसमें लासा दे रखा है तो मासा ज्ञात करना है, यानी एलसीएम दे रखा है तो एचसीएफ हमको ज्ञात करना है। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है दोस्तों हमारा, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या is equal to LCM into HCF.
ठीक है, ये फॉर्मूला है हमारा, ये हमको याद होना चाहिए। ठीक, यानी पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या is equal to L C M मतलब लासा, एच सी एफ मतलब मासा। तो दोस्तों इसमें दे रखा है दो संख्याओं का गुणनफल, तो दो संख्याओं का गुणनफल है हमारा पंद्रह सौ अड़सठ। ठीक है, is equal to L C M हमारा यानी लासा है छप्पन, ठीक, और गुणा एच सी एफ, तो हमें एच सी एफ ज्ञात करना है। ठीक है, तो दोस्तों मैथ के रूल के अकॉर्डिंग ये तो हम आपको पता ही होगा, एच सी एफ है, एच सी एफ यानी पंद्रह सौ अड़सठ is equal to fifty six into H C F. तो दोस्तों एच सी एफ निकालेंगे तो छप्पन हमारा इधर बटे में आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। तो हमारा H C F equal to पंद्रह सौ अड़सठ बटा छप्पन हो जाएगा। चलिए देखते हैं कैसे होगा। ये हो जाएगा हमारा H C F equal to पंद्रह सौ अड़सठ अपॉन छप्पन। अब हम इसको काट लेंगे, कितने से कटेगा, ये कट जाएगा चौदह चौके छप्पन, चौदह इक्कन चौदह, चौदह इक्कन चौदह, और ये हो गया अट्ठाईस, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, तो ये एक सौ बारह बार में कट गया। फिर ये एक सौ बारह चार से भी चला जाएगा, देखते हैं क्या बार में जाता है, चार दूनी आठ और इधर हो गया बच्चे तीन बत्तीस, तो चार अट्ठे बत्तीस, तो ये हमारा चला गया अट्ठाईस बार में। ठीक, तो हमारा एच सी एफ कितना का निकल के आ गया, अट्ठाईस। तो अट्ठाईस हमारा कौन सा कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन डी, तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो please like share and comment ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.